नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल VR ASTROLOGY में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आपके saptmesh swati nakshatra में बैठे हैं तो आपको कैसे जीवन साथी मिलेंगे, इस बारे में हम आपको जानकारी देंगे। तो दोस्तों, आप ये वीडियो पूरा अवश्य देखिए, आपको जानकारी ज़रूर पसंद आएगी। साथ ही साथ अगर आप अपनी कुंडली से संबंधित कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो हमारे नंबरों पर संपर्क करके अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों हम हमारे विषय पर। देखिए दोस्तों, स्वाति नक्षत्र के लॉर्ड होते हैं राहुदेव और यह नक्षत्र तुला राशि में पड़ता है। अब देखिए दोस्तों, फिजिकल अपीयरेंस की बात करें तो आपके स्पाउस पर शुक्र और राहु दोनों का प्रभाव देखने को मिलेगा, इसलिए आपके स्पाउस बहुत ही खूबसूरत होंगे। एक मैग्नेटिक चार्म उनमें देखने को मिलेगा। शार्प और फेयर कॉम्प्लेक्शन आपके स्पाउस का हो सकता है, यानी आपके स्पाउस काफ़ी अट्रैक्टिव पर्सन होंगे। उनकी आंखें भी बहुत प्यारी होगी। उन, उनका एक ड्रेसिंग स्टाइल भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। एक तरह से फैशनेबल और स्टाइलिश पर्सन आपके स्पाउस होंगे। आपके स्पाउस की आवाज़ भी बहुत मीठी होती है। अपनी प्यारी आवाज़ से वह किसी को भी प्रभावित कर सकते हैं। आपके स्पाउस में एक यूथफुल एनर्जी देखने को मिलेगी। काफ़ी एक्टिव पर्सन होंगे। वह हर सिचुएशन में खुद को एडजस्ट कर सकते हैं, यानी एक बैलेंसिंग पर्सनैलिटी होंगे। आपके स्पाउस काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट होंगे और नॉलेजेबल पर्सन होंगे। राहु के कारण उनका शार्प माइंड होगा, यानी उनकी सोचने समझने की क्षमता काफ़ी अच्छी होगी। एक तरह से पॉलिटिकल नेचर भी देखने को मिल सकता है, यानी आपके स्पाउस काफ़ी होशियार होंगे। आपके स्पाउस इंडिपेंडेंट और फ्रीडम लविंग पर्सन होंगे, यानी अपनी पर्सनल लाइफ में वो किसी की दखल बर्दाश्त नहीं करते हैं। वह अपनी लाइफ अपने हिसाब से जीना चाहते हैं, यानी आप अपने स्पाउस पर कंट्रोल करने की ना सोचें, उन्हें थोड़ा स्पेस ज़रूर दें जिससे आपका रिश्ता प्यार भरा बना रहेगा। वैसे आपके स्पाउस प्योर और काइंड हार्टेड पर्सन होते हैं, काफ़ी रोमांटिक भी होते हैं, यानी आपसे प्यार भी बहुत करेंगे और आपका ख्याल भी अच्छा रखेंगे। आपके स्पाउस को ट्रैवलिंग का भी बहुत शौक हो सकता है या उन्हें प्रोफेशन के चलते ट्रैवल करना पड़ सकता है। कभी-कभी ये स्थिति फॉरेन सेटलमेंट को भी दिखाती है, पर उसमें कुंडली में और भी योग देखने के बाद ही एग्जैक्ट बताया जा सकता है। अब देखिए दोस्तों, यह नक्षत्र तुला राशि में पड़ता है तो आपके स्पाउस को बैलेंस मेंटेन करना काफ़ी अच्छे से आता है। यानी एक तरफ आपके स्पाउस काफ़ी मटेरियलिस्टिक नेचर के होंगे, एक लग्जीरियस लाइफस्टाइल जीना पसंद करेंगे, तो दूसरी तरफ सेविंग्स और फाइनेंशियल सिक्योरिटी भी उनके लिए काफ़ी मायने रखती है। दोनों ही सिचुएशन में वो बैलेंस करके चलते हैं। आपके स्पाउस इक्वलिटी में बिलीव करते हैं, यानी किसी को छोटा बड़ा ऐसा नहीं मानते हैं, एक इक्वल सबको मानते हैं। आपके स्पाउस को लोगों में घुलना मिलना काफ़ी अच्छे से आता है। एक कम्युनिकेशन स्किल बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है, यानी एक वे ऑफ टॉकिंग आपके स्पाउस का काफ़ी अट्रैक्टिव होता है, लोग काफ़ी प्रभावित होते हैं उनसे। कुछ नेगेटिव क्वालिटीज़ की बात करें दोस्तों तो देखिए आपके स्पाउस में ऐसा हो सकता है कि वो कुछ मटेरियलिस्टिक्स ज़्यादा हो, यानी खर्चा काफ़ी कर सकते हैं। कई बार वो शो ऑफ करने के चक्कर में भी काफ़ी खर्च करते हैं, इसमें आपको उन्हें गाइड करना होगा। और हो सकता है कि वो गुस्सा कभी ज़्यादा करें, इसमें आपको उन्हें मनाने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर वो गुस्सा किसी बात को लेकर हो जाते हैं तो उस सिचुएशन में आपको उन्हें मनाना पड़ेगा। वो चाहेंगे कि आप उन्हें मनाएं, ये एक नेगेटिव पॉइंट उनमें हो सकता है, पर कोई बात नहीं, आप उन्हें मना मना लेंगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। कुल मिला के आपके स्पाउस काफ़ी अट्रैक्टिव, ब्यूटीफुल, इंटेलिजेंट पर्सन होंगे, यानी आप एक तरह से लकी हैं अगर आपके 7th Lord Swati नक्षत्र में बैठे हैं। अब दोस्तों प्रोफेशन की बात करें तो आपके स्पाउस एक बिजनेसमैन हो सकते हैं, एक इंडस्ट्रियलिस्ट हो सकते हैं, और या फिर देखा जाता है कि आपके स्पाउस जुडिशरी से रिलेटेड किसी प्रोफेशन में हो सकते हैं, जज हो सकते हैं, लॉयर हो सकते हैं। क्रिएटिव फील्ड से भी ऐसे लोगों को जुड़ा हुआ देखा जा सकता है, यानी म्यूजिशियन हो सकते हैं, डांसर हो सकते हैं या फिर एक्टर भी हो सकते हैं। मीडिया लाइन से भी ऐसे लोगों को जुड़ा हुआ देखा गया है। या फिर आपके स्पाउस टूर एंड ट्रेवल्स का बिजनेस कर सकते हैं, होटल इंडस्ट्रीज़ में काम कर सकते हैं या ज्वेलरी से रिलेटेड भी उनका बिजनेस हो सकता है। लग्जीरियस आइटम जितने भी आते हैं उनसे संबंधित उनका बिजनेस भी हो सकता है। तो इन प्रोफेशन से आपके स्पाउस हो सकते हैं। इस तरह दोस्तों आप देख सकते हैं कि स्वाति नक्षत्र में 7th Lord बैठेंगे तो आपको कैसे स्पाउस मिलेंगे। एग्जैक्ट आपके स्पाउस कैसे होंगे उसके लिए बहुत से बिंदुओं पर विचार किया जाता है, जैसे कि सप्तम भाव, सप्तमेश की स्थिति, नवमांश कुंडली की स्थिति, ऐसे कई बिंदुओं पर विचार करने के बाद ही एग्जैक्ट प्रिडिक्शन किया जा सकता है। यह एक जनरल प्रिडिक्शन हमने बताया है। एग्जैक्ट प्रिडिक्शन के लिए आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं, आपको एक सटीक जानकारी ज़रूर दी जाएगी। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। हमारे चैनल से अगर आप नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।